प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में sheeza baji novel का पार्ट 19 सुनाऊंगा। अगर आपने इसके पिछले पार्ट्स नहीं देखे तो चैनल का विज़िट करें। मैंने आहिस्ता से खिड़की से देखा तो डॉक्टर ने गुलाबों के बेड के ऊपर उल्टा किया हुआ था और डॉक्टर गुलाबों को पीछे से अपना इंजेक्शन लगाने की कोशिश कर रहा था। गुलाबों भी कह रही थी, जल्दी करो, ये ना हो कि कोई आ जाए और फिर हमारा काम अधूरा रह जाए। ये तो भला हो अदनान का जो तुम्हें लेकर आ गया, नहीं तो मुझे तो ये उम्मीद नहीं की थी कि हम दोबारा कभी मिल पाएंगे। तो डॉक्टर ने भी कहा, बात तो तुम ठीक कर रही हो, अदनान मेरा दोस्त है इसलिए वो मेरे पास गया था, लेकिन उसको हमारे इस रिलेशन के बारे में ज़रा भी पता नहीं है। जब मैं अंदर आया तो मैंने देखा तो मैं समझ गया कि आज तो काम बन जाएगा और तुमने भी इशारा कर दिया था। मैं अपने फिर प्लान बनाया कि इन सबको चेकअप करने के बहाने बाहर भेजता हूँ, फिर हम दोनों कमरे में ही अकेले होंगे, जितनी देर मर्ज़ी हम चेकअप करें हमें कोई पूछने वाला नहीं होगा। अब तो गुलाबों की टांगों के दर्द भी गायब हो चुकी थी और वो बड़ी मस्ती से डॉक्टर से इंजेक्शन लगवाने की तैयारी में थी। मैं ये सारी बातें सुन रहा था, मेरा खून खौल रहा था, मुझे गुलाबों पे बहुत ज़्यादा गुस्सा आ रहा था। मैं सोच रहा था कि इतनी छोटी सी उम्र में कितनी फ़नकार लड़की है। मुझे तो कहती थी कि मेरे नज़दीक मत आना, कुछ हो गया तो मैं अपने घर वालों को क्या मुँह दिखाऊंगी। मुझे गुलाबों की ये बातें सोच सोच कर बहुत गुस्सा आ रहा था और मुझे दुख भी हो रहा था। मैं सोच रहा था कि मैं गुलाबों के साथ कितना मुखलिस था, लेकिन वो तो बहुत फ़नकार लड़की निकली। उसने मेरे जज्बात की भी कदर नहीं की। मैं तो उसकी हर बात मानता था, लेकिन उसके दिल में मेरे लिए सिर्फ बेवफाई और धोखा है। फिर मेरा दिल क्या है, मैं यकदम दरवाज़ा खोलकर डॉक्टर और गुलाबों का वो हाल करूं जो कि देख ना सके। फिर मैंने सोचा गुलाबो कौन सा मेरी बीवी है, ये ना हो कि काम उल्टा हो जाए, इसलिए मैंने आगे जाना मुनासिब न समझा। मैंने सोचा डॉक्टर के जाने के बाद जब गुलाबों को मेरी याद आएगी तो तब उसको इस बात की याद दिलाऊंगा। फिर यकदम मेरे जहन में ख्याल आया कि मेरे पास तो बाद में फिर कोई सबूत नहीं होगा, इसलिए मैं फ़ौरन अपने कमरे में गया और वहाँ से मैं अपना फ़ोन उठा कर ले आया ताकि मैं इन दोनों की वीडियो बना सकूँ और उसको अपने पास महफूज कर लूँ सबूत के तौर पर। जब मैं मोबाइल लेकर खिड़की के पास वापस आया तो तब डॉक्टर और गुलाबों का काम फुल अरूज पे था। गुलाबो तो ऐसे लेटी हुई थी जैसे उस काम की बहुत पुरानी माहिर हो। गुलाबों को ज़रा भी टेंशन नहीं हो रही थी, लेकिन मैंने दिल के ऊपर पत्थर रख कर वीडियो बनाना शुरू कर दी। गुलाबो और उस डॉक्टर ने पूरा एक घंटा अंदर लगाया। एक घंटे बाद डॉक्टर साहब ने उसका दो बार चेकअप कर लिया था, लेकिन गुलाबो तो ऐसे पड़ी थी जैसे उसे कुछ हुआ ही नहीं। और मेरे सामने तो वो इतने बहाने बनाती थी, मुझे लगता था कि जैसे ये बहुत पारसा है, लेकिन उसकी असलियत तो ये है। खैर, जब वो अपने काम से फारिग हुए तो फिर डॉक्टर ने कहा, गुलाबो अब मैं चलता हूँ, कुछ मेडिसिन लिख कर देता हूँ, ये ले लेना।
इससे दोबारा तुम्हारी टांगों में दर्द नहीं होगा। फिर डॉक्टर ने पूछा, बताओ कि अब टांगों के अंदर दर्द हो रही है या ख़त्म हो गई है? तो गुलाबों ने कहा, अब कैसी दर्द, पहले तो आपने इंजेक्शन के साथ ही ख़त्म कर दी थी और मेरा ख्याल है कि अब जल्दी ये टांगों की दर्द नहीं होगी, क्योंकि आपने जो डबल इंजेक्शन लगा दिया है, अब मुझे लगता है कि छः महीने तक मुझे टांगों की दर्द से सुकून रहेगा। डॉक्टर की हंसी निकल गई गुलाबों की ये बात सुनकर। तो डॉक्टर ने कहा, ठीक है गुलाबो, फिर एहतियात से ये दवाइयाँ लिख देता हूँ, ये मंगवा के रख लेना, कभी कभार अगर दर्द हो तो यहाँ से दवाई खा लेना और सुकून हो जाएगा। उसके बाद डॉक्टर ने कहा, ठीक है गुलाबो, मैं चलता हूँ। तो गुलाबो ने डॉक्टर से कहा, डॉक्टर साहब बड़े अरसे बाद मिले हो, चलो बैठ जाओ, थोड़ी देर बातें करते हैं। तो डॉक्टर ने कहा, नहीं, एक घंटे का टाइम लिया था, अब तो बाहर वाले भी शक कर रहे होंगे कि इतनी देर क्यों कर दी डॉक्टर और गुलाबों ने अंदर ये सब मेरे कमरे की आंख रिकॉर्ड कर रही थी। गुलाबों ने डॉक्टर साहब से कहा, ठीक है डॉक्टर साहब आप जाएं, ख्याल से जाना। मुझे बहुत गुस्सा आ रहा था क्योंकि गुलाबो डॉक्टर की बहुत ज़्यादा फ़िक्र कर रही थी। फिर डॉक्टर ने अल्लाह हाफिज़ कहकर दरवाज़े की तरफ बढ़ा तो मैं जाकर टीवी लॉन्च में बैठ गया और मैंने वो वीडियो महफूज कर ली। डॉक्टर साहब बाहर निकले, उसने मुझे आवाज़ दी, अदनान भाई बात सुनो। मैं डॉक्टर साहब के पास गया, बाजी भी मेरे साथ, दोनों हम डॉक्टर साहब के पास चले गए। तो डॉक्टर ने कहा, इसको कोई मसला नहीं है, ये दवाई लिख कर दी है, बस मंगवा के रख ले, जब कभी दर्द हो तो ये दवाई हिला देना, ये ठीक हो जाएगी। गुलाबों का भाई भी कमरे से बाहर आ गया तो गुलाबों के भाई ने कहा, डॉक्टर साहब आपकी फ़ीस कितनी है वो बताओ। तो डॉक्टर साहब ने कहा, भाई कैसी बात कर रहे हो, अदनान मेरा बहुत अच्छा दोस्त है, तो मैं इससे फ़ीस कैसे ले सकता हूँ, आप रहने दें, मुझे फ़ीस की ज़रूरत नहीं है। तो मेरे दिल में बहुत गुस्सा आ रहा था कि जो काम तुम कर चुके हो उसके बाद भी अब तुम फ़ीस का कहोगे। खैर डॉक्टर ने मुझे कहा, अदनान भाई मुझे छोड़कर आओ मेरे घर। मैंने कहा चलो डॉक्टर ठीक है, मजबूरी थी, लेके जाना था क्योंकि मैं उसे लेकर आया था। डॉक्टर साहब को उसके घर छोड़कर मैं ख़ुद अपने घर चला गया, लेकिन मुझे परेशानी बहुत ज़्यादा थी कि मैं गुलाबों को क्या समझता रहा और गुलाबों क्या निकली। फिर मैं तीन चार दिन गुलाबों के घर नहीं गया था और ना ही कभी उससे फ़ोन पे यह बात की और ना ही कभी उसने मुझे फ़ोन कॉल की। तकरीबन एक हफ़्ता गुजर गया तो एक दिन मैं ऑफिस में था तो गुलाबों की कॉल आई और मुझे कहने लगी, अदनान क्या बात है, बहुत दिन हो गए हैं, ना तो तुम कभी हमारे घर आए हो, ना ही फ़ोन वगैरह किया है। मैंने गुलाबों से कहा, गुलाबों बस जितना हो गया उतना ही काफ़ी है, अब मुझे मज़ीद कॉल वगैरह नहीं करना। तो गुलाबों ने कहा, अदनान क्या बात है? तो मैंने गुलाबों से कहा, इतना अनजान बनने की ज़रूरत नहीं है, तुमको सब पता है तुमने क्या किया है, मुझे सब पता चल चुका है। तो गुलाबों ने कहा, अदनान देखो ये क्या बात हुई, ऐसे कैसे, ये किसी पे इल्ज़ाम लगाना अच्छी बात नहीं है। मैंने कहा, क्या मैंने तुम पे इल्ज़ाम नहीं, उस दिन डॉक्टर के साथ जो चेकअप करने के बहाने पूरा एक घंटा अंदर क्या करवाती रही हो? तो डॉक्टर तो गुलाबों ने फ़ौरन से कहा कि बस कुछ नहीं, डॉक्टर ने चेकअप वगैरह किया था, उसके अलावा तो और कुछ नहीं।
तो मैंने गुलाबों से कहा, देखो सब कुछ देख रहा था, तुम जो दो बार डॉक्टर से इंजेक्शन लगवाया उसके बारे में क्या ख्याल है? तो गुलाबों ने कहा, देखो अदनान, अभी मेरी तुमसे शादी नहीं हुई और तुम शादी से पहले ही मुझ पर इल्ज़ाम लगाने शुरू कर रहे हो। तो मैंने गुलाबों से कहा, ठीक है, अगर मैं इल्ज़ाम लगाता हूँ तो कल फिर मैं तुम्हारे घर आऊँगा तो फिर तुम्हें दिखाऊँगा कि मैं इल्ज़ाम लगा रहा हूँ या तुम झूठ बोल रही हो। अगली सुबह मैं उनके घर चला गया और सीधा गुलाबों के कमरे में गया और गुलाबों के सामने वो वीडियो कर दी। गुलाबो अपनी वो वीडियो देखकर हैरान और परेशान हो गई। तो मैंने कहा, ठीक है गुलाबो, मैं तो तुम्हें कुछ और समझता था लेकिन तुम और निकली। अब ये वाली वीडियो मैं तुम्हारे जाकर भाई को दिखाता हूँ। मैं गुलाबो के कमरे से बाहर निकला और गुलाबो पीछे पीछे मेरे भागती हुई आ रही थी, कह रही थी कि मुझे माफ़ कर दो। लेकिन मैं सीधा गुलाबो के भाई के कमरे में गया तो sheeza baji उसके ऊपर बैठकर जंप। प्यारे दोस्तों, इस नावल में आगे क्या होने वाला है देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। शुक्रिया।